जी हाँ दोस्तों, साउथ की चार रीमेक फ़िल्मों में इतिहास रचने आ रहे हैं अक्षय कुमार। तो डालेंगे पूरी खबर पर नज़र, बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। दोस्तों, सबसे पहले अगर आप अक्षय कुमार को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें। दोस्तों, बॉलीवुड के खिलाड़ी अक्षय कुमार की अगले दो सालों में लगभग सात बड़ी फ़िल्में रिलीज़ होने वाली है, जिसमें से चार फ़िल्में साउथ की रीमेक है, जिनके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं। जैसा कि अक्षय कुमार अपनी हर एक फ़िल्म से बॉक्स ऑफ़िस पर इतिहास रच देते हैं और ऐसे में वो इन चार रीमेक फ़िल्मों भी, भी इतिहास रचने आ रहे हैं। तो चलिए दोस्तों इन फ़िल्मों पर नज़र डालते हैं। तो नंबर चार पर है बेल बॉटम। इस फ़िल्म से अक्षय कुमार के दो पोस्टर रिलीज़ किए जा चुके हैं जिनके ज़रिए मेकर्स ने इस फ़िल्म की रिलीज़ डेट और फ़िल्म की एंटरटेनमेंट के साथ अक्षय कुमार की ये फ़िल्म 2019 इसी नाम से आई एक कन्नड़ फ़िल्म का हिंदी रीमेक है। जिसमें ऋषभ शेट्टी को बड़ी बड़ी मूछों में से एक जासूस के रोल में देखा गया था, जबकि यही रोल अक्षय कुमार अपनी इस फ़िल्म में भी निभाने जा रहे हैं, जबकि पोस्टर में उन्हीं बड़ी बड़ी मूछों में ही देखा जा रहा है अक्षय कुमार को। अक्षय कुमार की ये फ़िल्म अगले साल 2 अप्रैल को रिलीज़ होने वाली है। जहाँ दोस्तों नंबर तीन पर है इक्का। मिशन मंगल फ़िल्म के डायरेक्टर जगन शक्ति अक्षय कुमार को लेकर 2014 में आई तमिल की ब्लॉकबस्टर फ़िल्म कत्थी का हिंदी रीमेक बनाने जा रहे हैं। इस फ़िल्म में अक्षय कुमार को डबल रोल में देखा जाएगा। इसके अलावा फ़िल्म में नील नितिन मुकेश कुणाल रॉय कपूर और निधि अग्रवाल को भी देखा जाएगा। सूत्रों की माने तो फ़िल्म 2021 के आखिर में रिलीज़ होने वाली है। नंबर दो पर है बच्चन पांडे। Akshay Kumar Housefull four film के डायरेक्टर फरहाद सामजी की अगली फ़िल्म बच्चन पांडे में भी नज़र आने वाले हैं, जो 2014 की तमिल हिट जिगर ठंडा का हिंदी रीमेक है, जिसमें अक्षय कुमार एक गैंगस्टर बनने जा रहे हैं और इस फ़िल्म में अक्षय कुमार के अपोजिट कृति सेनन को देखा जाएगा और वही ये फ़िल्म सिनेमाघरों में अगले साल 22 जनवरी को रिलीज़ होने वाली है। नंबर एक पर है सबसे बड़ी फ़िल्म लक्ष्मी बॉम्ब। इस फ़िल्म के बारे में तो हम सभी जानते हैं। ये तमिल की हॉरर कॉमेडी फ़िल्म कंचना का हिंदी रीमेक है, जिसमें राघव लॉरेंस को देखा गया था और वहीं राघव लॉरेंस इस फ़िल्म का निर्देशन भी कर रहे हैं। राघव लॉरेंस इस फ़िल्म से बॉलीवुड में एक निर्देशन के तौर पर डेब्यू कर रहे हैं। ऐसे में ये फ़िल्म दर्शकों के लिए बेहद ही खास है। फ़िल्म में अक्षय कुमार के साथ कियारा आडवाणी, तुषार कपूर, तरुण अरोड़ा और शरद केलकर को भी देखा जाएगा और ये फ़िल्म सिनेमाघरों में ईद के खास मौके पर रिलीज़ होगी और ये फ़िल्म सलमान खान की जो राधे फ़िल्म आ रही है उससे भी टक्कर लेगी। तो दर्शकों को उम्मीद है कि ये फ़िल्म 1000 करोड़ से भी ज़्यादा कलेक्शन करेगी और सलमान की फ़िल्म राधे को कड़ी टक्कर देगी। दोस्तों, आपको इसमें क्या है कहना, कमेंट में अपनी राय ज़रूर बताइएगा।